hindi और उर्दू के सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यासकार और कहानीकार premchand का जन्म 31 जुलाई 1880 को बनारस शहर का चार मील दूर लहमी गांव में हुआ था। premchand का असली नाम धनपत राय श्रीवास्तव था, लेकिन बाद में वो premchand नाम स्वीकार किया। उन्होंने सेवा सदन, प्रेमाक्षम, रंगभूमि, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान आदि लगभग डेढ़ डजन उपन्यास तथा कफन, पूस की रात, पंच परमेश्वर, बदे बदेगर की बटी, बूदी काकी आदि तीन सौ से अधिक कहानियाँ लिखी। उनमें से अधिकांश hindi तथा उर्दू दोनों भाषाओं से प्रकाशित हुए। premchand का मशहूर उपन्यास है सेवा सदन। इस उपन्यास premchand ने hindi में प्रकाशित करने से पहले उर्दू में लिखा था, लेकिन सेवा सदन को hindi में प्रकाशन करने के एक प्रकाशन कंपनी उसे चार सौ पचास रुपये प्रस्ताव किया।
गोदान premchand का hindi उपन्यास है जिसमें उनकी कला अपने चरम उत्कर्ष पर पहुंची है। गोदान में भारतीय किसान का संपूर्ण जीवन, उसकी आकांक्षा और निराशा, उसकी धर्मभीरुता और भारत परायणता के साथ स्वार्थपरता और बैठकबाजी, उसके उसकी बेबसी और निरीहता का जीता जगाता चित्र उपस्थित किया गया है। उसकी गर्दन जिस पैर के नीचे दबी है उसे सहलता क्लेश और वेदना का झुठलाता, मर्यादा की झूठी भावना पर गर्व करता, तृणग्रस्तता के अभिशाप में पिसता तिल तिल शूलों भरे पथ पर आगे बढ़ता भारतीय समाज का मेरुदंड यह किसान कितना शिथिल और जजर है जर्जर है चुका है, यह गोदान में प्रत्यक्ष देखने का मिलता है। अपनी रचनाओं का अनुवाद संसार की उनको भाषाओं में हुआ है। चीनी तथा रूसी भाषाओं में उनके साहित्य का अनुवाद हुआ है। premchand की रचनाओं के आधार पर फिल्में, धारावाहिक आदि निकले हैं। दूरदर्शन ने उनकी दर्शनों कहानियों के आधार पर टेली फिल्में, धारावाहिक आदि बनाए हैं।
अपने माधुरी, मर्यादा, जागरण, हंस आदि पत्रिकाओं का संपादन किया था। अपनी रचनाएं पत्रिकाओं में बहुत तत्पर थे। जिंदगी के आखिरी सफर में मंगलसूत्र लिखने लगे, लेकिन premchand जी यह उपन्यास पूरा कर नहीं सके। अपने करीब तीन सौ कहानियों लिखी थी जो मानसरोवर और गुप्तधन में संकलित है। आप hindi के उपन्यास सम्राट कहे जाते हैं। आठ अक्टूबर एक हजार नौ सौ छत्तीस में कलम का सिपाही munshi premchand गुजर गए। hindi साहित्य क्षेत्र के विलक्षण कहानीकार premchand अपना साहित्य जीवन गरीबों का भुखमारी, राजनीतिक उथल-पुथल, किसानियों की शोचनीय दशा, रूढ़ियों के बंधन में तड़पती नारी की दुर्दशा आदि चर्चा की। इस महान कहानीकार को संसार में कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि premchand जी का सशक्त भाषा और उसका शक्त विचार जैसे कोई और नहीं लिखा है। समय समय पर premchand जी का सभी किताबों और उनका आशय भाषा देश पर पूरे भार सक्रिय है। munshi premchand जी को हमारा प्रणाम।